अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चिकन मंदी बनाएंगे। ये मंदी अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे आठ से दस हरी इलायची और एक टीस्पून काली मिर्च लेंगे, साबित काली मिर्चें और चार से पाँच दालचीनी, चार से पाँच इंच की दालचीनी यानी खलमी लेंगे, आधा टीस्पून लौंग और तीन तेज़ पत्ते। और देखिए यहाँ पर हम दो प्याज रखे हमने, दो बड़े से प्याज को मैंने कट करके रखा है। अब एक बर्तन में आप सबसे पहले तेल गरम कीजिए। यहाँ पर चार टेबलस्पून तेल मैंने डाला, उसे गर्म किया। फिर उसके बाद ये जो साबित मसाले मैंने बताए थे, लौंग, इलायची, खलमी, तेज़पत्ता, दालचीनी, इनको फ्राई कीजिए। फिर उसके बाद इसमें प्याज डालिए, प्याज को भी फ्राई कीजिए, बहुत लाल नहीं करना है हमें प्याज को। फिर उसके बाद हम इसमें दो टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को फ्राई कीजिए। फिर चार चार ग्लास पानी डाल दीजिए। पानी को उबलने दीजिए। फिर इसमें नमक डाल दीजिए, टेस्ट के हिसाब से हमने नमक डाल दिया। यहाँ पर देखिए हमने डेढ़ किलो का साबित चिकन का पीस लिया है। आप चाहें तो चिकन के बड़े-बड़े पीसेस भी ले सकते हैं। अब इस चिकन को उबलते हुए पानी में डालिए और ढक्कन ढक कर इसे उबलने दीजिए। तब तक हम अरेबियन स्पाइस मिक्स बनाते हैं। तो देखिए चिकन उबल रहा है, तब तक हम मसाला तैयार करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम दो टेबलस्पून धनिया लेंगे, ये अरेबियन स्पाइस मिक्स बना रहे हैं हम। फिर एक टेबलस्पून ज़ीरा लेंगे और आधा टीस्पून लौंग हमने लिया और तीन इंच की दालचीनी मिन्स खलमी है। और 10 से 12 हरी इलायची हमने लेनी है और एक ब्लैक लेमन मीन्स काला नींबू है। अगर आपको ये काला नींबू नहीं मिलता है तो इस, आपको इसका क्या करना है मैं इसे भी आपको बताऊंगी। देखिए ये काला नींबू है, आप इसे तोड़ लीजिए और अंदर के जो बीज वगैरह है वो इस निकाल लीजिए। देखिए इस तरह से निकाल लीजिए और फिर हम सारे मसालों को भून लेते हैं। तो ये सारे मसाले जो हैं हम इन्हें भून लेंगे। मसालों को बहुत ज़्यादा ना भूनिए, बस हल्का सा इसे भून लीजिए। और हल्का सा इसे भूनने के बाद हमें इसे पीस लेना है, यानी इसका पाउडर बना लेना है।
इसे हमने पीस लेना है। देखिए हमने यहाँ पीस लिया, ये हमारे पास अरेबियन मसाला यानी अरेबियन स्पाइस मिक्स तैयार है। तो देखिए मैंने इसे छोटे बर्तन में शिफ्ट किया है ताकि चिकन अंदर अच्छी तरह से डिप हो जाए। अब मैं इसमें डालूँगी ये तीन टेबलस्पून पिसा हुआ कर मसाला जो मैंने अभी बनाया था, अरेबियन मसाला, वो मैंने इसमें डाल दिया और ढक्कन ढककर इसे हम कुछ देर पका लेंगे। फिर उसके बाद गैस बंद कर दीजिए। अब चावल बनाने के लिए हम दो टेबलस्पून तेल गरम करेंगे और दो टेबलस्पून इसमें घी डाल देंगे। तेल और घी या फिर बटर को हम एक साथ गर्म कर लेंगे। आप घी या बटर दोनों में से कोई एक चीज़ डाल सकते हैं। अब देखिए, ये चार से पाँच इंच की दालचीनी है जो हम इस बघार में डालेंगे और लौंग है छः और काली मिर्चें हमने आधा टीस्पून ली है, साबित काली मिर्चें, और ये छः हरी इलायची है। इन सभी को हम तेल में डाल देंगे और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। हमें इसमें चावल बघारने हैं, ओके? तो अब इसमें डाल दीजिए दो कटी हुई प्याज। प्याज को भी लाल नहीं करना है, बस ट्रांसल्यूसेंट होने तक ही फ्राई करना है। यहाँ पर देखिए हमने तीन कप चावल को, यानी तीन कप बासमती चावल को धोकर एक घंटे से भीगने के लिए रखा है। देखिए चिकन गल गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको छान लेंगे, यानी इसका जो पानी है वो अलग कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे छान लिया है। छान कर जो साबित मसाले हैं उसे निकाल कर फेंक दीजिए और इस पानी को रखिए। इस पानी में हमें चावल पकाने हैं। चिकन को अलग रख दीजिए। अब जो बघार हमने किया था उस बघार में हम चार कप ये चिकन स्टॉक डालेंगे, यानी चिकन का उबला हुआ पानी डाल देंगे चार कप, क्योंकि तीन कप हमने चावल लेने हैं। पानी जब उबलने लगेगा तब हम इसमें ये भिगोए हुए बासमती चावल डाल देंगे। जो तीन कप बासमती चावल हमने लिए थे वो तीन कप बासमती चावल इसमें डाल देंगे। इसे तेज़ आंच पर पकाना शुरू कीजिए। अब देखिए ये चावल पक रहे हैं। अब हम इसमें वाइट पेपर पाउडर डाल देंगे। एक टीस्पून हमने इसमें वाइट पेपर पाउडर डाला। नमक टेस्ट के हिसाब से डालिए क्योंकि ऑलरेडी हमने पहले भी नमक डाला था। दो टीस्पून अरेबियन स्पाइस मिक्स डाल दीजिए। अब इस स्टेज पर आप लेमन जेस्ट, यानी अगर काला नींबू नहीं है तो नींबू के छिलके को आप घिस कर डाल सकते हैं। हाँ, लेकिन सफ़ेद हिस्से से पहले तक, यानी नींबू को जब आप घिसेंगे ऊपर से तो उसका सफ़ेद हिस्सा नहीं आना चाहिए, वो कड़वा हो जाता है। तो इस स्टेज पर लेमन जेस्ट डालिए। फिर आप इस पर पानी सूखने के बाद थोड़ा सा ज़ाफ़रानी रंग डालिए या ज़ाफ़रान डालिए और ढक्कन लगा दीजिए। ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर 10 से 12 मिनट के लिए इसे दम दे दीजिए। अब देखिए जो चिकन है उसे हम मैरिनेट करेंगे, तो उसके लिए हमने दो टीस्पून तंदूरी चिकन मसाला लिया, या फिर आप अरेबियन स्पाइस मिक्स इसमें डालिए और फिर साथ में लाल रंग डाल दीजिए।
और एक टीस्पून चाट मसाला डाल दीजिए और आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालिए। दो टेबलस्पून विनेगर डालिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और फिर इसमें चिकन डालिए और चिकन पर ये मसाला अच्छी तरह से लगा दीजिए। ये बहुत आसान तरीक़ा है मंदी बनाने का, आप इसे घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसे अच्छी तरह से लगाने के बाद अब देखिए तेल बहुत अच्छी तरह से गर्म कीजिए और बहुत गर्म तेल में ये चिकन डालकर सभी साइड से इसे फ्राई कर लीजिए ताकि ये ऊपर से थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए, ठीक है? क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ है तो बहुत जल्द क्रिस्पी हो जाएगा, बहुत जल्द पक जाएगा और मज़ेदार भी लगेगा। तो देखिए ये अच्छी तरह से पक गया है, ऊपर से देखिए ये क्रिस्पी हो गया है और अंदर से तो पहले से ही पका हुआ है। तो देखिए अब हम इसे निकाल लेंगे। अब देखिए हम चावलों को चेक करते हैं तो देखिए ये चावल कितनी अच्छी तरह से पक गए हैं, बहुत ही खिले खिले हैं और flavorful हैं। तो अब हम इसे साइड में करते हैं और यहाँ पर हम रख देते हैं ये चिकन। और चिकन रखने के बाद हमें इसे स्मोक करना है। अगर देखिए यहाँ पर मैं एक कटोरी में ये जलता हुआ कोयला रख रही हूँ और इस जलते हुए कोयले पर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, यानी पाव टीस्पून तेल या दो चार ख़तरे घी के डालेंगे। और जैसे ही धुआं निकलने लगेगा ढक्कन ढाँक दीजिए और तब तक इसे रखिए जब तक कि इसके अंदर धुआं है, या फिर पाँच से दस मिनट इसे रखिए ताकि धुआं ख़त्म हो जाए। पाँच से दस मिनट बाद आप ढक्कन खोल दीजिए। देखिए कितना स्मोकी फ्लेवर आ रहा है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है धुएं की। तो हमारे, हमने ये इसे स्मोक कर लिया, हमारी ये मंदी बिल्कुल तैयार है। तो ये ज़बरदस्त और बहुत ही आसान सी मंदी है और इसे हम सर्व करेंगे मंदी की चटनी के साथ। इसका वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर दिया है, आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। देखा आपने कितनी ज़बरदस्त लग रही है। आप साबित चिकन के बजाय चिकन के पीसेस भी ले सकते हैं। तो इंशाल्लाह फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching Saba's best classes.